नमस्कार guys, welcome you all once again. कैसे हैं आप सभी? जैसा कि आप सभी को पता है बीएससी पार्ट थर्ड के लिए हमने यूनिट थर्ड शुरू किया, उसका आज हम लेक्चर नंबर 13, 14 पढ़ गया, लेक्चर नंबर 13 लेकर आए हैं। पिछले लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, ये यूनिट बस खत्म होने ही वाली है, दो I think दो लेक्चर्स और लगेंगे, ये एक और इसके अलावा एक लेक्चर और, उसके बाद ये यूनिट हो जाएगी आपकी फिनिश। ठीक है, तो क्या है, हमने लास्ट लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, डाइसैकेराइड शुरू किए थे। डाइसैकेराइड में हमने एक डाइसैकेराइड को पढ़ा था जिसका नाम था सुक्रोज। ठीक है, एक डाइसैकेराइड को पढ़ा था सुक्रोज। आज हम दूसरा डाइसैकेराइड पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है माल्टोज। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, माल्टोज। ठीक है, माल्टोज जिसे हम माल्ट शर्करा भी कहते हैं, माल्टोज। या इसको क्या बोलते हैं, या इसे, या इसे माल्ट शर्करा कहते हैं। इसका दूसरा नाम क्या है, माल्ट शर्करा। क्या है भाई माल्टोज, कैसी होती है वो देखना है। इनका रिएक्शंस वगैरह हमें बहुत ज़्यादा नहीं जाना है, बस इनको क्या देखना है, बस इनके क्या होती हैं ये, इनका स्ट्रक्चर कैसा होता है, बस इन्हीं की बातें करनी है, इन्हीं पर ध्यान देना है। बाकी जो रिएक्शन जितने भी देखने थे हमने देख लिए मोनोसेकेराइड्स के अंदर। ये माल्टोज है, डाइसेकेराइड है। क्या है, डाइसेकेराइड है। डाइसेकेराइड है मतलब इसके अंदर कितने मोनोमर की यूनिट होंगी, दो। तो इसका जो अणुसूत्र है वो भी क्या होता है, बिल्कुल सुक्रोज की तरह। इन सभी जितने भी डाइसेकेराइड होंगे उनका अणुसूत्र क्या होता है, समान ही होता है। तो इसका अणुसूत्र क्या होता है, इसका अणुसूत्र जो सुक्रोज का था C twelve H twenty two O eleven. इसका अणुसूत्र क्या होता है, C twelve H twenty two O eleven होता है। ठीक है, और जस्ट because इसे किससे प्राप्त करते हैं, माल्ट की रिएक्शन से प्राप्त करते हैं। इसे किससे प्राप्त किया जाता है, इसे स्टार्च पर माल्ट की अभिक्रिया द्वारा, माल्ट की अभिक्रिया द्वारा प्राप्त किया जाता है, प्राप्त किया जाता है। इसलिए, इसलिए इसे माल्ट शर्करा कहते हैं। माल्ट शर्करा क्यों कहते हैं, क्योंकि इसको स्टार्च से तैयार किया जाता है, स्टार्च पर रिएक्शन कराई जाती है, किसकी, माल्ट की रिएक्शन कराई जाती है, इसीलिए इसका दूसरा नाम क्या है, माल्ट शुगर, यानी माल्ट शर्करा कहा जाता है। ठीक है, माल्ट में क्या होता है? माल्ट जानते होंगे ना, जब शराब का निर्माण होता है, आपने कभी सुना हो, अनाज से क्या निकालते हैं? माल्ट निकालते हैं। पहले अनाज को क्या किया जाता है? अंकुरित किया जाता है, उससे उसका क्या बना निकाला जाता है? माल्ट निकाला जाता है ना, वही माल्ट है, ठीक है। तो माल्ट से बनाया जाता है, तो इसलिए। और माल्ट के अंदर क्या होता है? माल्ट के अंदर एंजाइम होता है। कौन सा? डायस्टेज एंजाइम होता है। कौन सा एंजाइम होता है? डायस्टेज एंजाइम होता है, जो किसको? स्टार्च के ऊपर रिएक्ट करता है और उससे क्या बनाता है? माल्टोज का फॉर्मेशन करता है। तो यहाँ पर जो रिएक्शन होती है उसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि जो स्टार्च है C six H ten O five का होल एन, ये क्या होता है? स्टार्च। तो स्टार्च पर किसकी रिएक्शन होगी? माल्ट। माल्ट के अंदर कौन सा एंजाइम होता, माल्ट में क्या होता है, किसकी रिएक्शन होती है? माल्ट के अंदर एंजाइम होता है डायस्टेज, डायस्टेज एंजाइम, इसकी रिएक्शन होती है। और क्या होता है यहाँ पर, क्या होता है? डायस्टेज एंजाइम की रिएक्शन होती है और यहाँ पर हमारे पास फॉर्मेशन होती है C twelve H twenty two O eleven, N Y two C twelve H twenty two O eleven, यही कहलाता है हमारा, क्या कहलाता है? माल्टोज। तो माल्टोज की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। माल्टोज क्योंकि ये एक डाइसेकेराइड है, तो डाइसेकेराइड जल जल अपघटन पर क्या देते हैं? दो मोल्स देते हैं, यानी कि दो मॉलिक्यूल देते हैं, किसके? मोनोसेकेराइड के, जैसा कि आप लोगों ने स्टार्च में भी देख रखा है। तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे, तो जब हम माल्टोज का जल अपघटन कराते हैं तो हमको क्या प्राप्त होता है, यहाँ पर लिख सकते हैं माल्टोज के जल अपघटन पर क्या प्राप्त होते हैं? ग्लूकोज के दो अणु प्राप्त होते हैं, ग्लूकोज के दो अणु प्राप्त होते हैं, है ना। जैसा कि आपको मैं जब सुक्रोज पढ़ा रही थी तब बताया था कि डाइसेकेराइड जो होते हैं वो जल अपघटन पर क्या देते हैं? मोनोसेकेराइड देते हैं। और ये दोनों मोनोसेकेराइड सेम भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं, जैसा कि आपने सुक्रोज में देखा था, वहाँ पर कौन मिल रहा था? एक ग्लूकोज था और एक फ्रक्टोज था, जबकि यहाँ पर दोनों अणु क्या होंगे? दोनों अणु हमको किसके मिलते हैं? ग्लूकोज के प्राप्त होते हैं, यानी कि यहाँ पर दोनों मोनोमर क्या हैं? सेम हैं। तो यहाँ पर हमारे पास क्या है? C twelve H twenty two O eleven है। जब मैं इसका जल अपघटन कराऊंगी, जब मैं इसका जल अपघटन कराऊंगी, जल के साथ अभिक्रिया कराऊंगी किसी अम्ल की उपस्थिति में, डाइल्यूट एच सी एल भी ले सकती हूँ या फिर यहाँ पर मैं माल्टेज भी ले सकती हूँ। और क्या ले सकते हैं? माल्टेज। तो डाइल्यूट एच सी एल की उपस्थिति में इसका जल अपघटन करा सकते हैं या माल्टेज की उपस्थिति में। तो हमको क्या प्राप्त होता है? C six H twelve O six plus C six H twelve O six. दोनों ही क्या है? दोनों ही ग्लूकोज है। दोनों ही क्या है हमारे पास? दोनों प्राप्त होने वाले जो अणु हैं वो क्या है? ग्लूकोज हैं, ठीक है। तो ये क्या है? ये है अल्फा डी, या अल्फा होगा बीटा होगा वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी तो हम यहाँ लिख देते हैं क्या प्राप्त होता है, डी ग्लूकोज, जिसकी रोटेशन कैसी होती है? पॉजिटिव। तो डी प्लस ग्लूकोज प्राप्त होता है और ये भी कैसा है? डी प्लस ग्लूकोज प्राप्त होता है, यानी कि प्लस प्लस साइन लगा हुआ है दोनों में, इसका मतलब दोनों कैसे होंगे? डेक्स्ट्रो रोटेटरी होंगे, यानी कि पीपीएल लाइन को क्या करेंगे? ये क्लॉकवाइज घुमाएंगे, घड़ी की दिशा में घुमाएंगे क्लॉकवाइज। तो ओवरऑल ये भी क्लॉकवाइज घुमाएगा, ये भी क्लॉकवाइज घुमाएगा। तो ओवरऑल इन दोनों को मिलाने से क्या बना? इन दोनों को मिलाने से बना माल्टोज। तो ओवरऑल माल्टोज कैसा होगा? डेक्स्ट्रो रोटेटरी, याद है ना सुक्रोज की तरह बिल्कुल वैसे ही। वहां पर कौन ज़्यादा हावी हो रहा था? लीवो रोटेटरी ज़्यादा हावी हो रहा था। उसमें मैंने बताया था उसको इन्वर्ट शुगर कहा जाता है, वो पिछले लेक्चर की बात है। इन्वर्ट शुगर क्यों? क्योंकि सॉलिड में डेक्स्ट्रो रोटेटरी था, लिक्विड में क्या हो गया? लीवो रोटेटरी, तो इसलिए उसको इन्वर्ट शुगर कहा गया, इन्वर्जन हो गया उसके एंगल का, ठीक है। यहाँ पर दोनों क्या है? दोनों ही डेक्स्ट्रो रोटेटरी हैं। तो ओवरऑल जो हमारा मॉलिक्यूल होगा किसका? माल्टोज का, वो कैसा होता है? डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है, ठीक है। कैसा होता है? डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं, लिख सकते हैं इसके गुणों के बारे में लिखें तो डेक्स्ट्रो रोटेटरी होगा, ये इसका क्या होगा? गुण ही तो होगा। तो इसके बारे में क्या लिख सकते हैं? लिख सकते हैं ये कैसा है, ये, ये भी कैसा होता है? श्वेत, श्वेत क्रिस्टलीय। कैसा है? श्वेत क्रिस्टलीय ठोस होता है। कैसा ठोस होता है? वाइट क्रिस्टलाइन, श्वेत क्रिस्टलीय। जितनी भी हमारी शुगर होती हैं वो ज़्यादातर श्वेत और क्रिस्टलाइन होती हैं, वाइट क्रिस्टलाइन होती हैं, ठीक है। तो ये कैसा होता है? ये श्वेत क्रिस्टलीय ठोस होता है, ठीक है। दूसरा अगर गुण लिखें, पहला गुण, दूसरा इसका गलनांक, इसका गलनांक कितना होता है? तो इसका गलनांक होता है हमारा, इसका गलनांक है 160 से 165 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है। इसका गलनांक कैसा होता है? 160 से 165 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तीसरा अगर देखें तो ये कैसा होता है? अभी पता चल रहा था, यहाँ पर भी पॉजिटिव, यहाँ पर भी पॉजिटिव, तो ये ओवरऑल कैसा होता है? डेक्स्ट्रो रोटेटरी। तो यह कैसा होता है? डेक्स्ट्रो रोटेटरी, डेक्स्ट्रो रोटेटरी को बोलते हैं दक्षिण ध्रुवण घूर्णक होता है। ऐसा होता है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है, दक्षिण ध्रुवण घूर्णक होता है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है, ठीक है। अगर इसमें देखा जाए तो यह कैसी शुगर होती है? यह एक चौथा अगर हम देखें तो यह क्या होती है? यह एक सुक्रोज कैसी थी? अनपचायक थी, क्योंकि वहां पर जो ग्रुप था जिसको रिएक्ट करना था वो मुक्त नहीं था। लेकिन यह एक कैसी शुगर होती है? यह एक अपचायक शर्करा होती है। कैसी होती है? अपचायक शर्करा होती है। वो हम देखेंगे जब हम स्ट्रक्चर डिस्कस करेंगे कि क्यों ये अपचायक शर्करा है। ठीक है, कैसी शर्करा होती है? अपचायक शर्करा होती है। और हम जान ही चुके हैं कि जब अपघटन कराते हैं तो हमको क्या प्राप्त होते हैं? ग्लूकोज के दो मॉलिक्यूल प्राप्त होते हैं। जल्दी से इतना नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। नोट किया, आगे चलते हैं। जैसा कि मैंने बताया ये कैसी है? अपचायक शर्करा है। अगर अपचायक शर्करा है इसका मतलब ये क्या कर देगी? ये क्या कर देगी? फेलिंग विलयन का क्या कर देगी? ये फेलिंग विलयन का क्या कर देगी? अपचयन कर देगी। यह कह रहे हैं फेलिंग विलयन को अपचयित करती है। सुक्रोज नहीं करता था। क्यों नहीं करता था? क्योंकि सुक्रोज का जो ए, जो कार्ब, जो ऑक्सीजन था जिस पर रिएक्ट होना था, जो OH ग्रुप था वो मुक्त नहीं था, है ना। वो क्या था? वो किसी और ग्रुप के साथ जुड़ा हुआ था, जिसकी वजह से उस वो फेलिंग सॉल्यूशन का जो रिडक्शन है वो नहीं कर सकता। लेकिन अगर यहाँ पर रिडक्शन हो रहा है, इसका मतलब आपके दिमाग में एक बात तो आई जाएगी कि अगर ये अपचयन कर रहा है इसका मतलब इसका OH ग्रुप जो है वो मुक्त है, है ना। वो हम स्ट्रक्चर में देखेंगे कि OH ग्रुप मुक्त कैसे है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, फेलिंग विलयन को अपचयित कर देता है। अगर फेलिंग विलयन को अपचयित कर देता है इसका मतलब ये क्या करेगा, NH2OH के साथ भी अभिक्रिया करेगा, तो के साथ अभिक्रिया करता है। NH2OH के साथ अभिक्रिया तभी करेगा जब OH ग्रुप मुक्त होगा, है ना। इसके अलावा ये क्या बनाता है, ये ओसाजोन बनाता है। अगर मैं इसकी रिएक्शन किसके साथ करूं, फेनिल हाइड्राजीन के साथ, क्या बनाता है ये, किसकी फॉर्मेशन करता है, ओसाजोन का निर्माण करता है, ओसाजोन का भी फॉर्मेशन करता है, ओसाजोन का निर्माण करता है। इसका मतलब यानी कि इन सब बातों से क्या निकलता है, इन सब बातों से क्या निष्कर्ष निकलता है, इन सब बातों से निष्कर्ष निकलता है कि ये जो इसके अंदर जो OH ग्रुप है वो क्या होगा, मुक्त होगा। यानी कि जो एक एल्डिहाइडिक जो समूह होना चाहिए जिस पर रिएक्शन होना चाहिए वो क्या है, मुक्त है, है ना। देखेंगे कैसे मुक्त है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये क्या प्रदर्शित करता है, यह है म्यूटा रोटेशन, म्यूटा रोटेशन यानी कि परिवर्ती घूर्णन, परिवर्ती घूर्णन को भी प्रदर्शित करता है।
ये क्या प्रदर्शित करता है? परिवर्ती घूर्णन प्रदर्शित करता है। इसका मतलब इसके अंदर म्यूटा रोटेशन होती है। म्यूटा रोटेशन कैसे होगी? परिवर्ती घूर्णन कैसे होगा? हम जानते हैं परिवर्ती घूर्णन ग्लूकोज के अंदर पढ़ाया था ना, म्यूटा रोटेशन क्या होती है कि अगर कोई मॉलिक्यूल ऐसा है जो टाइम के साथ अपने रोटेशनल एंगल को चेंज कर सकता है तो उसके अंदर जो ये गुण होता है अपने रोटेशनल एंगल को चेंज करने का, उसी को क्या बोलते हैं? म्यूटा रोटेशन। मतलब देखा था ना ग्लूकोज की दो फॉर्म थी, अल्फा और बीटा, तो हमने अल्फा फॉर्म ली थी विलयन में, ताज़ा बने विलयन में, तो देखा था उसका रोटेशनल एंगल कुछ और था, पीपीएल को किसी और एंगल पे घुमाता है। फिर थोड़ी देर बाद रोटेशनल एंगल कम हो गया है, फिर थोड़ी देर बाद और कम हो गया। इसका मतलब अल्फा फॉर्म, अल्फा फॉर्म से ओपन चेन बनी और ओपन चेन से वापस बीटा फॉर्म बनी। तो इस तरह से इसमें क्या हो गया, रोटेशनल एंगल चेंज होता है। इसी को हम क्या बोलते हैं? परिवर्ती घूर्णन, म्यूटा रोटेशन बोलते हैं। इसका मतलब कि हमारे पास एक क्या होगा, एक होगा अल्फा माल्टोज होगा, ठीक है। ये क्या बनाएगा? माल्टोज बनाएगा, और फिर माल्टोज से किस में चेंज हो जाएगा? ये बीटा माल्टोज में चेंज हो जाएगा। यानी कि अल्फा से किस में चेंज होगा? बीटा फॉर्म में चेंज होगा। अल्फा से बीटा फॉर्म में चेंज होगा। जब ये अल्फा फॉर्म में था, हमने ताज़ा बना हुआ विलयन लिया, तो इसका जो रोटेशनल एंगल है वो कितना था? प्लस 168 डिग्री। यानी कि ये पीपीएल को क्लॉकवाइज घुमाता है, कितना? 168 डिग्री पर घुमाता है। कितने पर घुमाता है? 168 डिग्री पर घुमाता है, ठीक है। लेकिन जैसे ही ये माल्टोज में चेंज हो जाता है, जैसे ये किसमें चेंज होता है? माल्टोज में, तो इसका रोटेशनल एंगल कम हो जाता है 168 से, कितना हो जाता है? प्लस 136 डिग्री कम हुआ, इसका मतलब माल्टोज में चेंज हुआ। फिर और कम हो जाता है, कितना कम हो जाता है? प्लस 112 डिग्री इतना हो जाता है, यानी बीटा माल्टोज में चेंज हो जाता है। तो ये अल्फा और बीटा फॉर्म में क्या होता रहता है? चेंज होता रहता है, इसलिए इसका रोटेशनल एंगल टाइम के साथ चेंज होता रहता है और इसी को हम क्या बोलते हैं? म्यूटा रोटेशन। इसका मतलब ये क्या प्रदर्शित करता है? यह म्यूटा रोटेशन प्रदर्शित करता है। तो इन सब चीज़ों से हमें क्या निष्कर्ष निकलता है कि इसका निष्कर्ष निकलता है कि इसका जो एल्डिहाइडिक कार्बन होगा, यानी कि जो एनोमेरिक कार्बन होगा, जहाँ पर एनोमेर का निर्माण हुआ होगा, वो कैसा होगा? वो मुक्त होना चाहिए, है ना। तो देखते हैं हम इसके हावर्थ प्रक्षेपण सूत्र देखते हैं क्या प्राप्त होता है। इसके अलावा इसका एक गुण और है, इसकी विलेयता की बात हम नहीं कर पाए, तो ये किसमें विलय होता है? जल में विलय, परंतु किसमें? अल्कोहल व किसमें? ईथर में कैसा होता है? अल्प विलय होता है, या अल्प क्या कह लें, अविलय ही कह लें। क्या होता है? अविलय होता है। इतना लिखिए जल्दी से।
अल्प विलय क्या कहें हम इसे? अविलय कह लें, अविलय होता है। ठीक है, मिटा दूं क्योंकि अब हम इसकी हावर्थ स्ट्रक्चर देखने वाले हैं, जल्दी से नोट कीजिए। देखते हैं माल्टोज का हावर्थ प्रक्षेपण सूत्र कैसा होता है। ये हावर्थ प्रक्षेपण सूत्र, हावर्थ प्रक्षेपण सूत्र देखने वाले हैं हम। हावर्थ प्रोजेक्शन फॉर्मूला जैसे सुक्रोज का देखा था कि सुक्रोज कैसा होता है, वैसे ही अब हम देखेंगे किसका, माल्टोज का, कि माल्टोज कैसा होता है। हावर्थ स्ट्रक्चर देखेंगे कैसी होती है इसकी। इसमें क्या है, डी ग्लूकोज है, ग्लूकोज है, और हम जानते हैं ग्लूकोज की कौन सी स्ट्रक्चर में रहता है, ग्लूकोज कौन सी स्ट्रक्चर में रहता है, ये साइक्लिक स्ट्रक्चर में रहता है। हमारा जो ग्लूकोज है वो हमेशा साइक्लिक स्ट्रक्चर में रहता है। लेकिन कौन सा ग्लूकोज है, मैंने वहाँ पर डी ग्लूकोज लिखा था, है ना, तो कौन सा ग्लूकोज है, इसमें दोनों ही ग्लूकोज कौन से होते हैं, अल्फा होते हैं। कौन से, अल्फा। ये भी अल्फा डी ग्लूकोज होगा और जो दूसरा ग्लूकोज होगा वो भी क्या होगा, अल्फा डी। तो मैं पहले बना लेती हूँ अल्फा। अल्फा जानते हैं ना कौन सा, जिसमें पहले जो एनोमेरिक कार्बन, ये कौन सा है, पहला कार्बन है, और ये पहला कार्बन कौन सा होता है, एनोमेरिक कार्बन। अगर ओपन चेन में देखें तो ये पहले क्या था, ओपन चेन में यही वाला कार्बन क्या था, सी एच ओ ग्रुप था, है ना, ओपन चेन जब थी। और जब क्या बना, हेमी एसिटल बना, तो ये वाला कार्बन किस में चेंज हो गया, ओ एच ग्रुप में। जब डबल बॉन्ड ओ था वो किस में चेंज हो गया, ओ एच ग्रुप में। अगर ये ओ एच ग्रुप कैसा रहे, डाउन रहे, एंटी रहे, जब हम सी एच टू एच लगाएंगे, यहाँ पर क्या लगाएंगे ऊपर हम, सी एच टू ओ एच और एच। तो अगर ये ओ एच ग्रुप इसके एंटी रहे तो इसी को क्या बोलते हैं, अल्फा। और ये वाली फॉर्म भी क्या होगी, अल्फा, यानी कि यहाँ पर क्या होगा, सी एच टू ओ एच और यहाँ पर एच, तो यहाँ पर भी ओ एच ग्रुप कहाँ होगा, नीचे होगा, है ना। तो अल्फा डी ग्लूकोज बना लेते हैं। कैसे बनाएंगे, पिछली बार भी बनाया था। यहाँ पर होगा एच ओ एच, ये आ जाएगा ओ एच एच। यहाँ पर ओ एच कहाँ आएगा, यहाँ पर भी ओ एच कैसा आएगा, एक डाउन एक अप और फिर से क्या आ जाएगा, डाउन एच। तो ये क्या है, अल्फा डी ग्लूकोज। ऐसे ये भी क्या होगा, अल्फा डी ग्लूकोज होगा। ठीक है भाई, बना दो एच, और यहाँ पर क्या रहेगा, O H H O H O H H. ये क्या है, alpha D glucose, alpha D glucose. ये तो तब है जब जल अपघटन हो गया, दोनों अलग हो गए। लेकिन जब माल्टोज होगा उसमें तो ये दोनों जुड़े हुए होंगे, कौन से बंध से, ग्लाइकोसाइडिक बंध से जुड़े हुए होंगे, है ना। तो क्या होगा, यहाँ पर ये ओ एच और यहाँ से एच बाहर निकल जाएगा, तो यहाँ पर क्या बनेगा, ये जुड़े हुए होंगे ओ एच से। ठीक है, ये क्या है, यही तो है हमारा ग्लाइकोसाइडिक बंध, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, यहाँ पर कौन सी ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज है, इसका कौन सा कार्बन है, पहला कार्बन, और इस रिंग का पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो ये कौन सी ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज है, वन फोर। वन फोर मतलब एक ग्लूकोज का फर्स्ट कार्बन दूसरे ग्लूकोज के चौथे कार्बन के साथ क्या बना रहा है, ग्लाइकोसाइडिक बंध बना रहा है। तो इसलिए ये क्या है, वन फोर ग्लाइकोसाइडिक बंध, ठीक है। अब ये ग्लूकोज नहीं बचा, अब ये ग्लूकोज नहीं है, अब तो ये क्या हो गया, ये जुड़ गए ग्लाइकोसाइडिक बंध से। तो ये भी अल्फा फॉर्म थी, लेकिन ये अल्फा फॉर्म जरूर है, और कैसी अल्फा डी फॉर्म है, ये भी क्या है, अल्फा फॉर्म है, और वो भी कौन सी अल्फा डी फॉर्म है, है ना, इतना पता है। अब ये ग्लूकोज नहीं रहे, जब हम नोमेनक्लेचर करेंगे तब देखेंगे। तो हमने बोला कि ये कैसी होती है, अपचायक शर्करा होती है। पिछली बार जब हमने सुक्रोज में देखा था तो ये बॉन्ड बना हुआ था, है ना, और यहाँ पर क्या था, ये मुक्त नहीं है, और मुक्त नहीं है तो ये वाला जो पार्ट है ये कैसा रहेगा, अनपचायक। ये वाला जो पार्ट है ये कैसा रहेगा, अनपचायक। यानी कि जो भी रिएक्शन होंगी फेलिंग सॉल्यूशन की, हाइड्रोक्सिल अमीन की, इस कार इस वाले ऑक्सीजन पर तो नहीं हो सकती क्योंकि ये मुक्त नहीं है। लेकिन यहाँ पर ये भी तो कार्बन एनोमेरिक कार्बन था, पहला कार्बन है, पहला कार्बन यानी सी एच ओ वाला कार्बन ही तो था ये, जो किस में चेंज हुआ, एच और ओ एच में चेंज हुआ। लेकिन ये वाला कार्बन तो मुक्त है, और यहाँ पर ये वाले कार्बन पर जो ओ एच ग्रुप है ये क्या है, मुक्त है, और इसी मुक्त की वजह से ये क्या हो जाती है, ये वाला पार्ट क्या है, अपचायक। तो इसका एक पार्ट तो होता है अनपचायक, दूसरा पार्ट होता है अपचायक, और इसको ओवरऑल हम क्या कहते हैं कि पूरी की पूरी शुगर कैसी है, अपचायक है, यानी कि रिड्यूस कर देगी, क्योंकि इस कार्बन पर जो गुप्त जो ग्रुप है, इस कार्बन पर जो ग्रुप है वो क्या है, मुक्त है, ओ एच ग्रुप मुक्त है, और ये आगे रिएक्शन कर सकता है, हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ रिएक्शन कर सकता है, ये फेलिंग मिलियन को रिड्यूस कर सकता है, ये ओसाजोन का फॉर्मेशन भी कर सकता है, क्योंकि ये वही तो था एल्डिहाइडिक कार्बन। ये जो कार्बन था कार्बन नंबर वन, ये क्या था, एल्डिहाइडिक कार्बन, इसीलिए हम इसको ओवरऑल क्या कहते हैं कि ये कैसी शुगर है, रिड्यूसिंग शुगर है। अब हम इसका नाम दें तो ये कैसी शुगर थी, अल्फा डी प्लस थी, किसके बनी हुई है, ग्लूकोज, तो ग्लूको लिखेंगे, ग्लूको। कौन सी संरचना है, सिक्स मेंबर्ड, सिक्स मेंबर्ड वाली रिंग को क्या बोलते हैं, पायरान। ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज से जुड़ी हुई है, इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, पायरानोसिल, क्या आ जाएगा, पायरानोसिल। ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज आ गई ना, दूसरे से जुड़ी हुई है, पायरानोसिल। ये भी क्या है, अल्फा डी प्लस, ये भी क्या थी, ग्लूको। अब ये क्या है, रिंग है छह मेंबर, तो इसको बोलेंगे पायरान। अब यहाँ पर क्या लिखेंगे, ओज लिखेंगे या आइड लिखेंगे। आइड तो तब लगाते, अगर मैं यहाँ आइड लगा दूं, आइड तो तब लगाते जब ये ओ एच ग्रुप मुक्त नहीं होता, यहाँ पर आर ग्रुप जुड़ा होता या किसी और से जुड़ा होता तो लगाते हम आइड, तब ये अनपचायक शर्करा हो जाती है। लेकिन अभी तो ये क्या है, अपचायक है ना, और जो अपचायक होते हैं उनके एंड में क्या लगाते हैं, ओज।
क्या लगाते हैं? ओज। तो ये क्या हो जाएगा इसका नाम? इसका नाम हो जाएगा alpha D glucopyranosyl alpha D glucopyranose. तो इसका नाम होगा alpha D glucopyranosyl alpha D plus glucopyranose. तो आप जल्दी से नोट कीजिए, यानी कि इसकी ये कैसी शर्करा है ओवरऑल? अपचायक शर्करा है, क्योंकि इसका एक ओ एच ग्रुप मुक्त है, ठीक है, और जो ओ एच ग्रुप मुक्त है वो आगे रिएक्शन दे सकता है। जल्दी से बनाइए, ठीक है। अगर इसी को मुझे सिक्स मेंबर रिंग वाली स्ट्रक्चर में लिखना हो तो कैसे लिखूंगी? लिख सकते हो ना, बना सकते हो, ये बना ली, जल्दी से नोट कीजिए, देखते हैं। सिक्स मेंबर रिंग में ये दोनों ही संरचना क्या थी? सिक्स मेंबर रिंग वाली थी, तो इसका मतलब दोनों ही किस में पाई जाएंगी? चेयर फॉर्म में। सुक्रोज में एक फाइव मेंबर्ड वाली थी तो वो तो चेयर फॉर्म नहीं बना सकती, लेकिन सिक्स मेंबर्ड वाली बना सकती है, तो उसको हमने दिखाया था। ये भी सिक्स मेंबर्ड वाली रिंग है और दूसरी भी क्या होगी? सिक्स मेंबर्ड होगी। तो यहाँ पर क्या था? यहाँ पर ऑक्सीजन था और ये दूसरी रिंग से जुड़ा होगा, तो मैं यहाँ पर दूसरी रिंग बना दूँ, ऑक्सीजन, ठीक है। ये यहाँ पर जुड़ा हुआ होगा, ऊपर क्या होगा? हाइड्रोजन, यहाँ पर क्या होगा? एक्सियल पर, सॉरी इक्वेटोरियल पर हाइड्रोजन, है ना। बाकी का तो आप लगा दो, ये O H C H two H आ जाएगा, सी एच टू, ऐसा तो समझ में आता नहीं है तुम लोगों को bond line, C H two O H, यहाँ पर एच ओ एच, एच और ओ एच, ठीक है, ये बना दिया। इस पर भी ग्रुप लगा दो, सारे ओ एच कहाँ पर लगाने हैं? इक्वेटोरियल पर, तो लगा दो, यहाँ पर एच, यहाँ पर क्या आएगा? ओ एच, यहाँ पर एच और ये रहेगा ओ एच, और यहाँ पर C H two O H और यहाँ पर रहेगा एच। तो ये वाला जो ग्रुप है ये मुक्त है, इसी की वजह से ये क्या है? अपचायक शर्करा होती है, इस ओ एच ग्रुप की वजह से, इस मुक्त ओ एच ग्रुप की वजह से ये क्या होती है? अपचायक शर्करा। सॉरी उल्टा बन गया, बीटा फॉर्म बना दी गलती से। ओ एच नीचे आएगा, एच ऊपर आएगा, क्योंकि अल्फा में है ना दोनों ही। तो इस तरह से इसको हम सिक्स मेंबर रिंग में लिखना चाहें तो हम इस तरीके से इसको प्रदर्शित कर सकते हैं सिक्स मेंबर रिंग के रूप में।
बना ली, आगे देखते हैं। अगर मैं इसे ओपन चेन में लिखूं, ओपन चेन मतलब ओपन चेन में नहीं लेकिन चेन फॉर्म में लिखूं अगर इसी स्ट्रक्चर को, तो मैं कैसे लिख सकती हूँ? मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ कि पहले मैं इसका अपचायक भाग ले लूँ। क्या ले लूँ? अपचायक भाग। साइड में लिखती हूँ ताकि और भी रिएक्शन जो करानी है वो हो सके। सी एच ओ एच, यहाँ इसको ऐसे लिखूँ, C H O H, alpha form है, अल्फा फॉर्म में ओ एच ग्रुप कहाँ होगा? रिंग के अंदर होगा, ठीक है। यहाँ पर कार्बन होंगे, ये होगा ओ एच एच, यहाँ पर एच ओ एच, ठीक है। ग्लूकोज की संरचना तो आप सभी जानते हो ना, याद तो होगी ना, है ना। एक दो तीन चार, चार, और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा, यहाँ पर ओ एच लगाऊं अगर मैं, तो यहाँ पर जो ओ एच ओ ग्रुप होगा, नीचे होगा C H two O H, यहाँ पर होगा एच, और ये जुड़ा हुआ होगा इस वाले कार्बन से, यहाँ पर क्या होगा, ऑक्सीजन, ठीक है। इस तरह की स्ट्रक्चर में होगा। तो ऐसे ही दूसरा ग्लूकोज भी होगा, ऐसे ही क्या होगा, दूसरा ग्लूकोज भी होगा। तो मैं इसको ऐसे लिख दूँ सी ओ एच एच, ठीक है, O H H O H H O H H, ठीक है। यहाँ पर ये जो ये वाली जो रिंग है ये बनी हुई होगी, ठीक है, और नीचे क्या होगा, C H two O H और एच। और जस्ट अभी जो मैंने हावर्थ प्रोजेक्शन लिखी थी उसमें कौन सी लिंकेज हो रही थी, वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज थी। तो अभी तो ये ग्लूकोज मॉलिक्यूल है, है ना, ग्लूकोज की अल्फा फॉर्म है, ये भी अल्फा फॉर्म है और ये भी अल्फा डी ग्लूकोज है। ये अभी तो क्या है, ग्लूकोज है, alpha D glucose, alpha D glucose, ठीक है। अभी मुझे क्या बनानी है इसमें, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज। ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज कहाँ पर थी, एक कार्बन के कौन सा ग्रुप था, एक कार्बन का चौथा और दूसरे का पहला, यानी कि एक तो इसका ओ ऑक्सीजन ग्रुप होगा और दूसरे का चौथा। तो मान लो ये वाली जो शुगर, शुगर थी तो इसका कौन सा है, ऑक्सीजन, इसका कौन, ऑक्सीजन। यहाँ मैं इसको ऐसे लिख दूँ, इसको ऐसे बनाऊँ थोड़ा सा ढंग से। ये जो ऑक्सीजन है यहाँ पर, ये जो इसका ऑक्सीजन होगा, ठीक है, सी एच ओ एच का जो ऑक्सीजन होगा, ये यहाँ पर तो इससे जुड़ी हुई है, ये जो ऑक्सीजन होगा जो रिंग के अंदर था ये जुड़ा हुआ है, ये कार्बन नंबर वन, कौन सा है, कार्बन नंबर वन, किससे जुड़ेगा, वन टू थ्री फोर, इससे जुड़ेगा, यहाँ पर जुड़ेगा। तो ये मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ इस तरह से। तो इसका फोर्थ पोजीशन, इसका पहला कार्बन क्या बन गई, वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज बन गई। तो मैं इसको अगर चेन फॉर्म में लिखूँ, किसकी फॉर्म में, चेन फॉर्म में लिखूँ, तो इस प्रकार से मैं इसे प्रदर्शित कर सकती हूँ। अब इसमें ये वाला भाग देखें, वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज बन गई। ये वाला भाग देखें तो यहाँ पर ओ एच ग्रुप क्या है, मुक्त है, कार्बन पर ओ एच ग्रुप मुक्त है, तो ये कैसी, कैसा भाग है, अपचायक है, ठीक है। और यहाँ पर ओ एच ग्रुप मुक्त नहीं है, जो ओ ग्रुप था, ओ एच था, वो इसके साथ लिंकेज में यूज़ हो गया। तो ये कैसा भाग है, ये है अनपचायक भाग, ठीक है। तो ये अपचायक भाग, ये अनपचायक भाग, ये कैसा है, ये अपचायक भाग है और ये है अनपचायक भाग, ठीक है। तो वो वो कौन सी रिएक्शन है जो ये प्रदर्शित करती है कि इसके अंदर एक रिंग अपचायक होती है और एक रिंग अनपचायक होती है, तो उनको देख सकते हैं हम कि वो कौन कौन सी रिएक्शन है। तो जब मैं इसकी रिएक्शन किससे कराऊं, जब मैं इसकी रिएक्शन किससे कराऊं, C S three O H methanol से कराऊं, C S three O H किसकी प्रेजेंस में, एच सी एल की प्रेजेंस में, सी एस थ्री ओ एच से कराऊं तो आप जानते हो ये वाला जो ग्रुप है ये रिएक्शन कहाँ होगी, इस वाले ओ एच ग्रुप पर होगी और यहाँ पर एच हट जाएगा और इसकी जगह पर कौन आ जाएगा, सी एच थ्री आ जाएगा। तो ये ऐसे बन जाएगा एच ओ, यहाँ पर कौन आ गया, सी एच थ्री, ठीक है। बाकी एज it is मैं ऐसे ही बना दूँ, H O H O H H, ठीक है। और यहाँ से ये जुड़ा होगा लिंकेज एच, नीचे क्या है C H two O H, ठीक है। बाकी यहाँ पर दूसरा कार्बन एच, इसका ऑक्सीजन और इसका चौथा ग्रुप जुड़ा हुआ है, बाकी ये जुड़ी हुई होगी, नीचे होगा C H two O H, यहाँ पर एच और ये ऑक्सीजन ये, ठीक है। बाकी है ओ एच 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 और ये है ओ एच और यहाँ पर क्या है एच और ये क्या है ओ एच, ठीक है। तो क्या हो गई, ये जो ग्रुप था मुक्त उस पर क्या हो गया, अब ये ग्रुप मुक्त नहीं है, अब यहाँ पर क्या हो रिएक्शन हो गई, एसिटाइलेशन रिएक्शन हो गई, है ना, रिएक्शन हो गई। फिर अगर मैं आगे इसकी अभिक्रिया कराऊं, आगे इसकी अभिक्रिया कराऊं, नीचे बना दूंगी प्रोडक्ट, ठीक है। आगे इसकी अभिक्रिया किससे कराऊं, आगे इसकी अभिक्रिया इससे कराऊं, S double bond O double bond O, O C S three, O C S three. तो हम जानते हैं ये ओ और C S three bond break होगा। कैसे ब्रेक होगा, जितने भी, ये कौन सी रिएक्शन है, ये रिएक्शन है एस्टरीकरण। कौन सी रिएक्शन है, एस्टरी ईथरीकरण, एस्टरीकरण बोल रही हूँ सॉरी। कौन सी रिएक्शन है, ईथरीकरण। याद है ना, ग्लूकोज के अंदर ईथरीकरण रिएक्शन कराई थी, जिसमें क्या हुआ था, जितने भी ओ एच ग्रुप मुक्त थे, जितने भी ओ एच ग्रुप मुक्त थे वो सब किस में चेंज हो जाते हैं, ईथर में चेंज हो जाते हैं। किसमें, ईथर में चेंज हो जाते हैं, ग्लूकोज के अंदर कराई थी, याद है ना। तो इसका मतलब यहाँ पर क्या होगा, जितने भी मुक्त ओ एच ग्रुप हैं वो सब किस में चेंज हो जाएंगे, ईथर में चेंज हो जाएंगे। तो मैं इसको बना लूँ H C H two O H H, ये ओ एच था, ये किस में चेंज हो जाएगा, ओ सी एच थ्री। यहाँ पर भी क्या चेंज हो जाएगा, ओ सी एच थ्री, ठीक है। ये तो ऑक्सीजन उससे जुड़ा हुआ है, कार्बन से जुड़ा हुआ है, ये किससे जुड़ा हुआ है, कार्बन से जुड़ी हुई है ये तो, कार्बन से हाइड्रोजन, सबसे नीचे क्या होगा, C H two O H, C S two O H, यहाँ पर ये ऑक्सीजन से जुड़ी होगी, बाकी के तीन O H H H O H O H और एच। यहाँ पर भी तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, यहाँ पर भी तो क्या है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। तो ये, ये वाले जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप हैं ये भी किस में चेंज हो जाएंगे, ये भी तो मुक्त हैं, तो ये भी किस में चेंज हो जाएंगे, ये भी ओ सी एस थ्री में चेंज हो जाएंगे। तो ये ओ सी एस थ्री, ये भी क्या बनेगा, ओ सी एस थ्री, और ये वाला ग्रुप भी क्या बनेगा, ओ सी एस थ्री। तो जितने भी मुक्त ओ एच ग्रुप थे वो सब किस में चेंज हो गए, ओ सी एस थ्री। ये भी तो ओ एच ग्रुप है, तो ये भी किस में चेंज हो जाएगा, ओ सी एस थ्री। ये भी किस में चेंज हो जाएगा, ओ सी एस थ्री। ठीक है, क्या बन गया यहाँ पर, यहाँ पर हमारे पास क्या बना, ये बना, क्या बना है, हेप्टामिथाइल। कितने मिथाइल चेंज हो, कितने मिथाइल लगे हैं, सात लगे हैं। तो इसका नाम क्या होगा, कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। ठीक है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, हेप्टामिथाइल। क्या है, ये वाला नहीं गिनेंगे, ये वाला नहीं गिनेंगे। ये क्यों नहीं गिनेंगे, क्योंकि ये तो पहले ही यहाँ पर ही चेंज हो गया था, ये तो यहाँ चेंज हो गया था, है ना, तो इसको नहीं गिनेंगे। ये चेंज हुआ है one one two three four five six और सेवन। तो इसका नाम क्या होगा, ये बन गया हेप्टा मिथाइल माल्टोसाइड। अब साइड आ जाएगा क्योंकि ये जो मुक्त ग्रुप था अब मुक्त नहीं रहा, पहले ही रिएक्शन में क्या हो गया, चेंज हो गया, है ना, ग्लाइकोसाइड बना लिया था उसने पहले ही रिएक्शन में। ठीक है, तो इस तरह से हेप्टामिथाइल क्या बना लेंगे, माल्टोसाइड बन जाएगा। फिर जब मैं इसकी रिएक्शन किससे कराऊंगी, डाइल्यूट एच सी एल से कराऊंगी। किससे, डाइल्यूट एच सी एल से कराऊंगी। जैसे ही मैं इसकी रिएक्शन डाइल्यूट एच सी एल से कराऊंगी तो ये जो कार्बन था, ये जो ईथर बॉन्ड था, ये ब्रेक हो जाएगा और यहाँ पर वापस क्या मिल जाएगा हमको, ओ एच, जैसा था वैसा ही, यानी कि फिर से ये किस में चेंज हो जाएगी, अपचायक शर्करा में चेंज हो जाएगी। यहाँ बनाऊँ एच, ये वापस से किस में चेंज हो जाएगा, ओ एच में। ठीक है, और जैसे ही मैं इसकी reaction concentrate H two S O four के साथ कराऊंगी जब डाइल्यूट एच के साथ रिएक्शन कराया, जब डाइल्यूट एच के साथ रिएक्शन कराया तो क्या हुआ, केवल एक ग्रुप जो पहले ओ सी एस थ्री में चेंज हुआ था वो वापस से किस में चेंज हो गया, ओ एच में चेंज हो गया। सारे चुप, सॉरी सारे चेंज हो गए, बनाते हैं बाकी सारे ओ सी एस थ्री रहेंगे, बाकी के सारे क्या रहेंगे हमारे, ओ सी एस थ्री रहेंगे। केवल, केवल एनोमेरिक कार्बन, ये जो एनोमेरिक कार्बन था इस पर जो ओ एच ग्रुप है वो चेंज होगा किसमें, ओ एच में। लेकिन जैसे ही मैं इसकी कंसंट्रेट के साथ रिएक्शन कराऊंगी, जैसे ही कंसंट्रेट एसिड आ जाएगा तो तुरंत क्या हो जाएगा, ये दोनों रिंग ब्रेक हो जाएंगी। जैसे ही मैं कंसंट्रेट के साथ रिएक्शन कराऊंगी इसके कंसंट्रेट एच सी एल के साथ, ये क्या हो जाएंगी, रिंग ब्रेक हो जाएंगी, दोनों रिंग ब्रेक हो जाएंगी। ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज भी ब्रेक हो जाएगी, ये रिंग ब्रेक हो जाएगी, ये भी रिंग ब्रेक हो जाएगी, और ये जो ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज है ये भी क्या हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगी, टूट जाएगी। तो हमको क्या प्राप्त होगा, तो हमको प्राप्त होगा, और साथ में ये जो कार्बन है, ये जो कार्बन है इसका भी क्या हो जाएगा, ऑक्सीकरण हो जाएगा। तो हमको प्राप्त क्या होगा, हमको प्राप्त होगा यहाँ पर सी एच ओ, बाकी ओ सी एस थ्री एच ऐसे ही रहेगा, H O C S three, यहाँ पर एच और यहाँ पर क्या आ जाएगा, ओ एच। ये लिंकेज टूटेगी तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ओ एच, साथ में ये वाली लिंकेज भी टूटेगी तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, ओ एच, और नीचे क्या रहेगा, C H two O C H three, ये एज it is रहेगा। प्लस ये वाली रिंग ब्रेक हुई तो यहाँ पर पहला कार्बन किस में चेंज हो जाएगा, सी एच ओ। जैसे ही ये रिंग ब्रेक होगी ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, ये वाला ओ एच ग्रुप भी तो मुक्त हो गया और इसका भी क्या हो जाएगा, ऑक्सीकरण हो जाएगा सी एच ओ में। बाकी क्या है, O C S three H H O C S three H O C S three, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, एच ओ एच, बाकी का रहेगा C H two O C H three. इस तरह से। तो ये क्या बना हमारे पास, ये बना हमारे पास two three six. Two three six क्यों है, दूसरे, तीसरे और चौथा, पांचवा और छठवां, चौथा, पांचवा और छठवां। तो दूसरे, तीसरे और छठवें कार्बन पर क्या है, मिथाइल है। तो क्या है, मिथाइल है, ठीक है। कितने, तीन मिथाइल है, तो मैं यहाँ नीचे लिख दूँ ट्राई मिथाइल, क्या बना है ये, ग्लूकोज बना है, है ना। Two three six tri methyl glucose बना है ये, दिख तो रहा है, सॉरी आपको दिख नहीं रहा होगा, मैंने देखा नहीं। क्या बना, two three six tri methyl glucose बना, ठीक है। आगे अगर हम देखें तो इस कार्बन को ये one two three four five six, ये क्या है, ओ सी एस थ्री है, ठीक है। तो ये क्या हो, कौन सा है, ये भी टू थ्री सिक्स, क्या बना, ट्राई methyl, two three six नहीं, टू थ्री फोर सिक्स, चार हैं यहाँ पर, two three four six, tetra methyl क्या हो जाएगा, टेट्रा मिथाइल ग्लूकोज बना, क्या बना, टेट्रा मिथाइल ग्लूकोज। तो ये जो रिएक्शन है, ये जो रिएक्शन है ये प्रूफ करती हैं, इन रिएक्शन से क्या निष्कर्ष निकलता है, तो इन रिएक्शन से ये निष्कर्ष निकलता है कि जो हमारा माल्टोज है, माल्टोज के अंदर एक रिंग कैसी है, अपचायक है, और दूसरी रिंग क्या है, अनअपचायक है। माल्टोज के अंदर जो एक रिंग है वो अपचायक है और दूसरी रिंग क्या है, अनअपचायक है। ठीक है, तो जल्दी से नोट कीजिए, ये रिएक्शन प्रूफ कर रही है इस बात को। कैसे प्रूफ कर रही है समझ में आया ना? एक तो ये प्रूफ कर रही है कि कहाँ पर इसका चौथा कार्बन और इसका पांचवा कार्बन <coughs> सॉरी इसका चौथा कार्बन और इसके पांचवें कार्बन पर क्या था, ओ एच ग्रुप आया, चौथा पांचवा, और यहाँ पर पांचवें कार्बन पर क्या है, ओ एच ग्रुप आया। यानी कि यहाँ पर जो ये अल्फा फॉर्म में जो चेयर वो जो बनी हुई थी, साइक्लिक स्ट्रक्चर बनी थी, वो ब्रेक हुई है। इसके साथ इसमें जो ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज थी वो भी मुक्त हुई है। ठीक है, और जब मुक्त हुई है तब जाकर यहाँ पर सी एच ओ ग्रुप आया। इसका मतलब इसके अंदर एक तो अपचायक ग्रुप था और एक, सॉरी, एक तो अपचायक रिंग थी और एक रिंग क्या थी, अनअपचायक थी। तो ये था हमारा माल्टोज। ठीक है, अगले लेक्चर में हम इसकी तीसरी शुगर लेके आएंगे, लैक्टोज, और उसके बाद एक और लेक्चर, और उसके बाद ये यूनिट ख़त्म, समाप्त। ठीक है, तो आप लोग घर पे रहिए, पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए। अभी के लिए thank you.